परिजय पाइटो पंजर यानि साइटो स्केलिटन, पक्षमा भिकाओं तथा कशा भिकाओं यानि सीलिया तथा फ्लाजिला, तारककाय तथा तारककेंद्र यानि सेंट्रोसोम तथा सेंट्रियोल, केंद्रक तथा सूक्षमकाय यानि माइक्रो बॉडी की संग्रचना की चर्चा करें तो आँ शुरू करें। तारक काय तथा तारक केंद्र यानि सेंट्रोसोम तथा सेंट्रियोल के गुणों को समझना। केंद्र के गुणों को जानना। सूक्ष्मकाय यानि माइक्रोबोडी के गुणों को जानना। साइटो पंजर यानि साइटो स्केलेटन के गौँ साइटो पंजर यानि साइटो स्केलेटन तंतु मैं प्रोटीन युक्त संदचनाओं का एक घना चाल है जो की कोशिका द्रफे में पाया जाता है साइटो पंजर यानि साइटो स्केलेटन तांत्रिक सहायता एवं गती प्रदान करता है तथा कोशिका की आकरिती को बनाए रखता है पक्षमा भिकाउं तथा कशा भिकाउं के गौण पक्षमा भिकाउं तथा कशा भिकाउं कोशिका जिली पर पाई जाने वाली रोम सद्रिश अपव्रिध्या है पक्षमा अब एक छोटी सनचना है जो चप्पू की तरह कारे करती है ये कोशिका को या उसके चारों तरफ पाई जाने वाले द्रवी की गती में सहायक है कशा भिका अपिक्षा क्रित लंबे एवं कोशिका की गती में सहायक होती है पक्षमाप एवं कशा भिका जीव द्रवे जिली से ढके होते हैं इनके कोर को अक्ष सूत्र कहते हैं अक्ष सूत्र कई सूक्षमनलिकाओं का बना होता है जो लंबे अक्ष के समनां तरिस्थित होते हैं अक्ष सूत्र के केंद्र में एक जोड़ा सूक्षमनलिका और नौ दुईक अर्ये परिदी की और वेवस्तित सूक्षमनलिकाएं होती हैं अक्षु सूत्र की सूक्ष्म नलिकाओं की इस वैवस्था को नौ जमादो प्रणाली कहते हैं केंद्रिय नलिका सेतु द्वारा जुड़े हुए एवं केंद्रिय आवरन द्वारा धके होते हैं जो परीधिये दुईक के प्रत्येक नलिका को अरिय दंड द्वारा जोडते हैं। इस प्रकार नौ अरिये तान यानि छड़ बनती हैं। परीधिये दुईक सेतु द्वारा आपस में जुड़े होते हैं। दोनों पक्षमाब एवं कशाभिका तारक केंद्र सद्रिश सनचन से बाहर निकलते हैं, जिसे आधारी काय कहते हैं. तारक काय तथा तारक केंद्र के गुण तारक काय वह अंगक है जो दो बेलनाकार सनचन से मिलकर बना होता है, जिसे तारक केंद्र कहते हैं. तारक काई अक्रिस्टिलिये परिकेंद्रिये द्रव से घिरा होता है। दोनों तारक केंद्र तारक काई में एक दूसरे के लंबवत स्थित होते हैं, जिसमें प्रतीक की सनचना बैल गाड़ी के पहिये जैसी होती है। तारक केंद्र संख्या में नव होते हैं, तथा समान दूरी पर स्थित परिधिये ट्यूब यूलिन सूत्रों से बने होते हैं। प्रतेक परिधिये सूत्रक एक त्रिक होते हैं। तारक केंद्र का अगर भीत्री भाग प्रोटीन का बना होता है, जिससे धुरी कहते हैं। यह धुरी परिधिये त्रिक के नलिका से प्रोटीन से बने अरिये दंड से जुड़े होते हैं। तारक केंद्र पक्षमाप एवं कशाभिका का आधारी काय बनाता है और तरकु कुतन्तु जन्तु कोशिका विभाजन के उपरांत तरकु उपकरण बनाता है. केंद्रक के गुण केंद्रक की खोज सर्व प्रथम रॉबर्ट ब्राउन ने 1831 में आर्केट कोशिकाओं में की थी. केंद्रक कोशिका का निर्देशक भी कहा जाता है. केंद्रक कोशिका का सबसे महतपून भाग है, जो की शरीर के सभी कोशिकी ये कारियों को संचालित तथा नियंतरित करता है फ्लेमिंग ने केंद्रक में मिलने वाले पदार्थ जो ख्षारिये रंग से रंजित हो जाता है, उन्हें क्रोमेटी नाम दिया अंतरकाल अवस्था केंद्रक अत्यधिक फैली हुई एवं विस्तरित केंद्रकी ये प्रोटीन तंतु की बनी होती है, जिसे क्रोमेटीन कहते हैं केंद्रकी ये आधात्री में एक या अधिक गुलाकार सनचनाएं मिलती हैं, जिसे केंद्रक कहते हैं केंद्र कावरण दो समनांतर जिलियों से बना होता है, जिनके बीच रिक्तिस्थान पाया जाता है, जिसे परी केंद्र की अफकाश कहते हैं बाहे जिलि, समानिता, अंतर द्रवेई जलिका से सतत रूप से जुड़ी रहती है और इस पर राइबोसों भी जुड़े रहते हैं निश्चित स्थानों पर केंद्र कावरण चिद्र बनने के कारण विच्छिन हो जाता है, ये चिद्र केंद्रक आवरण की दोनों जिलियों के सनलगन से बनता है इन चिद्रों से होकर RNA और प्रोटीन अणूं केंद्रक में कोशिका द्रव्वे एवं कोशिका द्रव्व से केंद्रक की ओर आते जाते रहते हैं गुण सूत्रों के कारे कोशिका विभाजन की विभिन अवस्थाओं के दौरान कोशिकाओं में केंद्रक के स्थान पर संदच नात्मग गुण सूत्र दिखाई देते हैं क्रोमेटीन में DNA तथा कुछ एक्षारिय प्रोटीन मिलता है जिसे हिस्टोन कहते हैं इसके अतिरिक्त उनमें इतर हिस्टोन वा RNA भी मिलता है मनिश्य की एक कोशिका में लगभग दो मीटर लंबा DNA सूत्र 46 गुण सूत्रों में बिखरा होता है प्रतेक गुण सूत्र में एक प्रात्मिक संकीनन मिलता है जिसे गुण सूत्र बिंदू यानि सेंट्रो मेर भी कहते हैं जो की गुण सूत्र को दो भागों या भुजाओं में विभगत करता है गुण सूत्र बिंदू पर बिंब आगार की सनचना मिलती है जिसे काइनटो कोर कहते हैं गुण सूत्र की छोटी भुजा को P भुजा कहते हैं, जबकी लंबी भुजा Q भुजा कहलाती है। गुण सूत्र बिंदू की स्थिती के आधार पर गुण सूत्रों को चार प्रकारों में विभाजित किया गया है। मद्ध केंद्री यानि मेटरा सेंट्रिक, उपमद्ध केंद्री यानि सबमेटा सेंट्रिक, अगरभिंदू यानि एक्रो सेंट्रिक और अंत केंद्री यानि फिवो सेंट्रिक। मद्धे केंद्री यानि मेटरासेंट्रिक गुण सूत्र में गुण सूत्र बिंदू गुण सूत्रों के बीचों बीच स्थित होता है, जिससे गुण सूत्र की दोनों भुजाएं बराबर लंबाई की होती हैं। उपमद्धे केंद्री यानि सबमेटरासेंट्रिक गुण सूत्र में गुण सूत्र बिंदू गुण सूत्र के मद्धे से हटकर होता है, जिसके परिणाम सरूप एक भुजा छोटी और एक भुजा बड़ी होती है। अग्रबिंदू यानि एक्रोसेंट्रिक गुण सूत्र में गुण सूत्र बिंदू इसके बिल्कुल किनारे पर मिलता है, जिससे एक भुजा अत्यंत छोटी और एक भुजा बहुत बड़ी होती है। अंतकेंद्री यानि टीलोसेंट्रिक गुण सूत्र में गुण सूत्र बिंदू गुण सूत्र के शीर्ष पर स्थित होता है। कभी-कभी कुछ गुण सूत्र में निश्चित इस्थानों पर अरंजित दूतिय संकीनन भी मिलता है, जो गुण सूत्र के छोटे से अंश के रूप में दिखाई पड़ता है, जिसे अनुशंगी यानि सेटलाइट कहते हैं. विशेश प्रकार के गुण सूत्र दो विशेश प्रकार के गुण सूत्र होते हैं, लेंप ब्रुष गुण सूत्र तथा पॉलिटिन गुण सूत्र लेंप ब्रुष गुण सूत्र एमफिबिया के अंड जननों में पाए जाते हैं लेंप ब्रुष के लूप DNA, RNA तथा प्रोटीन से मिल कर बने होते हैं लेंप ब्रुष गुण सूत्र अर्थ सूत्री विभाजन की पूर्वा वस्था में दिखाई देते हैं पॉलिटिन गुण सूत्र कुछ कीटों की कोशिकाओं में पाए जाते हैं बिना किसी कोशिका विभाजन के पॉलिटिन गुण सूत्र DNA के दुई गुणन के परिणाम सोरूप निर्मित होते हैं पॉलिटिन गुण सूत्र में बॉल बियानी चल्ले पाई जाते हैं, जिन पर RNA तथा प्रोटीन संशिलेशन होता है. सूक्ष्म काई के गुण बहुत सारी जिल्ली आवरित सूक्ष्म थैलियां जिसमें विभिन्न प्रकार के एंजाइम मिलते हैं, ये पौधे और जन्तु कोशिकाओं में पाही जाते हैं. सूक्ष्म काई पर ऑक्सिसोम तथा ग्लाई ऑक्सिसोम से मिलकर बने होते हैं, जो की पर ऑक्सिसाइट के आगास से कोशिका की रक्षा करते हैं. पर ऑक्सिसोम में ग्लाई कोलिट ऑक्सिडेज एंजाइम पाया जाता है, जो की प्रकाश श्वसन में सहयक है. स्फिरोसूम, वसा का निर्मान तथा संचाइब क्या आप जानते हैं लिविन हाक ने मचली के RBC में सर्व प्रथम केंद्रक का निरिक्षण किया D. Robertis तथा उनके साथियों ने 1971 में केंद्रक की सनजना प्रतिपादित की थी केंद्रक में DNA तथा हिस्टोन लगभग एक-एक के अनुपात में पाए जाते हैं केंद्रिक को छोटा केंद्रक भी कहा जाता है नुकलियोसूम गुनसूत्र की क्रियात्मा की काईया कहलाते हैं प्रोकेरियोटिक कोशिकाओं के नुकलियोइट का अन्य नाम जिनोफोर है सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं साइटो पंचर यानी साइटो स्केलेटन तांतरिक सहायता एवं गती प्रदान करता है तथा कोशिका की आकृति को बनाये रखता है पक्षमा भिकाएं तथा कशा भिकाएं कोशिका जिल्ली पर पाई जाने वाली रोम सद्रिश अपवरिध्या है तारक काए वह अंगक है जो दो बेलना का सनचना से मिलकर बना होता है जिसे तारक केंद्र कहते हैं केंद्रक दूई के जिल्ली युक्त केंद्रक जिल्ली से घिरा होता है जिसमें केंद्रक छिद्र पाय जाते हैं भीत्री जिल्ली केंद्रक तरव्वे वा क्रोमेटीन पदार्थ को घिरे रहती है प्राणी कोशिका में तारक केंद्र युगमित होता है जो एक दूसरे के लंबवद इस्थित होते हैं बहुत सारी जिली आवरित सूक्षम थैलियां जिसमें विभिन प्रकार के एंजाइम मिलते हैं ये पौधे और जन्तु कोशिकाओं में पाई जाती हैं